Karan Patel का फूटा गुस्सा इजाज खान पे। आइए जानते हैं कि आखिरकार Karan Patel ने क्यों लगाई इजाज खान की क्लास। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं काजल सिंह और आपका स्वागत करती हूं BIG Headlines में। दोस्तों, अगर हम बात करें इजाज खान के बारे में तो इस समय टेलीविजन के कई सारे सितारे इजाज खान से नाराज हैं। वजह हम सभी जानते हैं कि कल जब घर के अंदर लग्जरी बजट टास्क हुआ था, उस दौरान इजाज खान जो है डेविल टीम से बिलोंग कर रहे थे, तो वहीं पे एंजल टीम में जिस तरीके से उन्होंने Jaan Kumar Sanu को परेशान किया, उन्हें कुत्ता बोला, पॉट में उनका हाथ डाला और जो भी हरकतें इजाज खान ने की है, इसके बाद Karan Patel इजाज खान से बहुत डिसअपॉइंटेड है। इवन Karan Patel ने अपने इंस्टाग्राम पे एक पोस्ट शेयर करके इजाज खान की क्लास भी लगाई है। इस पोस्ट में इजाज खान को टैग करते हुए Karan Patel कहते हैं, भाई समझ में नहीं आ रहा है कि पहले क्या ठीक करवाया जाए, तेरा शोल्डर या, या तेरा फटा हुआ लिगामेंट या फिर तेरी फटी हुई आवाज़। वेल, यहाँ पे मंकी के स्टिकर्स और लाफिंग स्टिकर्स शेयर करते हुए Karan Patel ने Bigg Boss सीजन 14 को ये टैग किया है। वेल, मैं आपको बताना चाहती हूँ कि Karan Patel यहाँ पे इजाज खान को कह रहे हैं कि भाई तू मुझे बता दे कि पहले तेरा क्या ठीक करवाना है, तेरा टूटा हुआ शोल्डर या फिर तेरा लिगामेंट या फिर तेरी आवाज़। क्योंकि अगर आपको याद होगा कि कल जिस तरीके से इजाज खान चिल्ला रहे थे, उनका गला जो है ना बैठ गया था, वो ठीक से बोल नहीं पा रहे थे, लेकिन फिर भी वो चिल्लाए जा रहे हैं, चिल्लाए जा रहे हैं, जिसके वजह से उनकी आवाज़ जो है फटी आ रही थी। तो दोस्तों, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए इजाज खान के बारे में जो कुछ कह रहे हैं Karan Patel, आप उससे कितने सहमत हैं। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर दीजिए, ताकि जितनी भी लेटेस्ट अपडेट है ना मैं आप तक सबसे पहले पहुंचाते रहूं। और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। Thank you so much.